जेश्री हरी, स्प्रीच्छल ग्यान में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है आज की वीडियो में जानेंगे हम कामधेनू की मूर्ति के बारे में क्या है इसकी विशेष्टा, घर पर इसको कहां पर रखें जिससे की रुपे पैसे से संबंदे कोई समस्या ना आए वास्तो सास्तर के अनुसार कामधेनू गाय में मादुर्गा, लक्ष्मी जी और देवी सरस्वती के गुण होते है घर पर कामधेनू और बच्छडे की मूर्ति रखने से सुख सम्रद्धी आती है और परिवार में खुशाली रहती है हिंदु धर्म में गाय को बहुत ही पवित्र पशू माना गया है वही कामधेनू गाय को तो सभी गायों में दिव्य माना जाता है इसका कारण यह है कि कामधेनू गाय समुद्र मंथन के दौरान निकले 14 पहु मुल्य रत्नू में से एक है वास्तो सास्तर में भी कामधेनू गाय को धन और सुक समरद्धी के लिए महतोपून बताया गया है कहा जाता है कि कामधिनु गाय में मधुर्गा, देवी लक्ष्मी और देवी सरस्वती के गुण मोजूद होते है वास्तो सास्तर के अनुसार घर पर कामधिनु की मूर्ती रखने से धन समपत्ती में व्रधी होती है जानते हैं घर पर किस दिशा में रखनी चाहिए कामधिनु की मूर्ती और इससे क्या-क्या लाब है कामधिनु गाय का महत्व कामधिनु गाय को सुर्भी के नाम से भी जाना जाता है जिसका अर्थ होता है सुगंद कामधेनू गाय के चार पेरों को चार वेदों का प्रतीक माना गया है जो कि हिमाले का प्रती निदित्व करते हैं कामधेनू के आखों में सूर्य और चंद्रमा का वास है कंधों में अगनी, वायू और पवंदेव है सींग को पवित्रत्री मूर्ती, सिरे पर भगवान ब्रह्मा, केंद्र में भगवान विश्नु और आधार पर भगवान शिव है घर पर रखें कामधेनु की ऐसी मूर्ती घर पर कामधेनु गाय की ऐसी मूर्ती रखें जिसमें उसके साथ बच्छडा भी हो इसे नंदनी कहा जाता है कामधे नुगाए और नंदनी बच्छडे की मूर्ती रखना और पूजा करना बहुत लाबकारी होता है इससे घर पर सुख शान्ती आती है जीवन की समस्याएं दूर होती है बिमारियों से छुटकारा मिलता है संतान सुख की इच्छा रखने वाली महिलाओं को कामधे नुगाए और बच्छडे की मूर्ती की पूजा करने चाहिए इससे गर्बधारन करने में लाब होता है कहां और किस दिशा में रखें कामधे नुगी मूर्ती वास्तु सास्तर के अनुसार घर पर कामधे नुगाए और बच्छडे की मूर्ती रखने के लिए इशान कोन यानि की पूर्वोर्तर दिशा को सबसे अच्छा माना गया है क्यूंकि इस दिशा में देवी देवताओं का वास होता है इसलिए हिंदु धर्म में इस दिशा को सबसे पवित्र माना गया है इस दिशा में मूर्ती रखना घर के लिए बहुत शुब होगा आप अपने पूजा घर में कामधेनों की मूर्ती को स्थापित कर सकते हैं वास्तू के अनुसार घर की दर्वाजे पर भी मूर्ती रख सकते हैं इससे भी आपके जीवन में प्रगती आएगी अगर आप आयस यदिक खर्च से परिशान हैं तो घर आफिस यद दुकान के कमरे के दक्षन पस्चिम कोने में कामधिनू की मूर्ती रख कर उसकी पूजा करने चाहिए आप तामबे, चांदी या पीतल की धातू से बने कामधिनू की मूर्ती को घर पर रख सकते हैं शुबता के लिए ये सभी धातू शुद्ध वैपवित्र माने जाते हैं ये थी जानकारी कामदेनु गायस से संबंदित, आशा है वीडियो आपके लिए काफी यूसफुल रहा होगा, प्लीज मेरी वीडियो को लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें, इसी तरह की और वीडियो को देखने के लिए स्प्रिछल ज्यान चैनल को सब्सक्राइब करे थैंक्स फो वाच्छिं